आज हम बात करने वाले हैं अगर आपके Realme के फोन का कैमरा काम नहीं कर रहा है या फिर वर्क नहीं कर रहा है या फिर आपके फोन का कैमरा ओपन नहीं हो रहा है तो ये प्रॉबलम कैसे ठीक करें तो इसके लिए आप अपने फोन में सेटिंग्स को ओपन करिए Settings Open करके नीचे आईए नीचे आकर आपको मिलेगा Apps Apps पे किलिक करिए Apps पे किलिक करके उपर आएगा App Management इस पे किलिक करिए उसके बाद आपके फोन के सारे Apps आचुके हैं अब आप नीचे आईए नीचे आकर आपको मिलेगा Camera Camera पे किलिक करिए उसके बाद force stop पर किलिक करिए नीचे force stop पर फिर से किलिक करिए उसके बाद आपको मिलेगा permission इस पर किलिक करिए और यहाँ पर यह सारी permission on करिए तो एके करके सारी permission पर किलिक करिए और allow only while using the app इसे select करके back आईए तो इस तरीके से सारी permission on करिए फिर से back आईए अब आपको मिलेगा नीचे storage usage इस पर किलिक करिए यहाँ पर आएगा clear data इस पर किलिक करिए उसके बाद ok करिए यहाँ पर clear data करके back आईए फिर से back आजाईए अब अपने phone को restart करिए यानि बंद करके चालू करिए उसके बाद check करिए आपके phone का camera open हो जाएगा नीचे agree and continue करिए allow करिए तो permission allow करने के बाद अब आपका camera अगर open हो जाएगा तो उपर 3 dot पे किलिक करिए right side में 3 dot पे किलिक करके नीचे आएगा settings का option इस पे किलिक करिए उसके बाद नीचे scroll करिए नीचे आकर आपको मिलेगा restore defaults का option इस पे किलिक करिए और restore defaults पे फिर से किलिक करिए तो यहाँ पर यह करने के बाद back आ जाएए अब उसके बाद आपके phone में camera काम करने लग जाएगा तो इस तरीके से इस problem को ठीक करें अगर problem ठीक नहीं होती है तो हो सकता है आपके phone में कोई hardware problem है तो वो आपको repair करानी पड़ेगी अपने phone के service center या फिर किसी mobile shop पर तो अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक जरूर करें